हेलो प्यारे बच्चो यह है आपकी इंग्रिश वर्क्षीट नमबर 27 जो आज आपको 30 दिसेंबर 2020 को करनी है बीटा आज we are going to learn about the adverbs आज हम पढ़ेंगे adverbs के बारे में देखिए look at the following pictures carefully and read out the sentence given against them तो आप picture देखिए और उसके सामने जो sentence लिखा है आपको वो पढ़ना है he runs slowly, वो धीरे से दोड़ता है बर्गर, she eats बर्गर quite regularly, वो regularly बर्गर खाती है, बहुत ज़ादा बर्गर खाती है नेहा has very beautiful dress, तो very देखो आपको यह dark करके दिये गए है न यह बताया गया कि काम कैसा हो रहा है type, उसका manner my grandmother walks daily मेरी grandmother जो है वो daily walk पर जाती है, सैर करती है the words in bold letters in each sentence tell us something about the verb, adjective or adverb in the sentence जो हमें bold करके words दिये गए है बिटा, very, daily, quite, regularly, slowly तो यह सारे words क्या है यह सारे words हमें verb के बारे में, adjective के बारे में बता रहे हैं या adverb के बारे में बता रहे हैं adverbs are the words that are used to modify a verb, adjective or another adverb वो adverbs, वो words हैं जो modify करते हैं उसको और बढ़ाते हैं उसके बारे में और information देते हैं किसी verb के बारे में, adjective के बारे में या another adverb के बारे में We must remember an adverb never modifies a noun or pronoun बिटा कभी भी एक adverb जो होता है वो noun या pronoun को modify नहीं कर सकता है noun और pronoun तो क्या है? name है An adverb tells us what हमें adverb बताता है what, where, when and in what manner of work is done Adverb, कोई भी काम है, एक work है Adverb, verb मतलब क्या होता है? कोई क्रिया हो रही है और वो क्रिया कैसे हो रही है, कहा हो रही है, कब हो रही है, किस तरहां से हो रही है कैसे हो रही है, तो how Slowly, धीरे हो रही है, sincerely हो रही है, easily कर पा रहे है Carefully, comfortably, to किस तरहां से हो रही है, कैसे where कौन सी जगा पर वो काम हो रहा है below, नीचे, above, here, उपर है, नीचे है, यहाँ है, outside, inside, तो outside है तो inside भी word उसमें है, यह सिर्फ आपको कुछ examples दिया है, ऐसा नहीं कि सिर्फ यह words है और भी words है यह आपको example दिये कि how means कैसे where मतलब कहा, कौन सी जगा पर हो रहा है, when, कि समय पर हो रहा है, when, समय के लिए उस होता है, तो today, last year, yet after, before, तो यह समय के जो सूचक है, जो words जो हमें time के बारे में बता रहे हैं how much, कितना कितने कौन, very, almost entirely, completely fairly, जैसे उपर था quitely, या quite, तो यह जो words हैं हमें slowly how often, कितने कितने, कितनी जल्दी, regularity क्या है उसकी, किस तरह से, कितनी बार हो रहा है, तो always, यानि कि हमेशा seldom, regularly rarely, never, कभी नहीं, तो किस तरह से हो रहा है, कितना उसमें repetition है, frequency क्या है, उसकी, यह हमें बता रहा है, तो हमें adverb ने क्या क्या बताया, adverb से हमें पता चला how, where, when, how much, how often, उसके बाद बिटा देखिए, read the sentences and encircle the adverbs, तो हमें sentences को read करना है और encircle करना है adverbs इसमें, the child cries loudly, तो कैसा रोता है, बहुत जोर से रोता है, loudly, he has just completed his work, उसने बस अभी, अभी खतम किया अपना काम, तो अभी खतम किया, कब किया, अभी खतम किया, when के लिए आगया, just, अब देखिए, ये manner है, loudly, the weather was extremely hot, कितना, तो कितना hot है, extremely hot है, बहुत जादा गरम है, मौसम, I have misplaced my bag somewhere, कोई जगा, किसी जगा पर, जगा के लिए बताया, उसने किसी जगा पर, उसका वो bag misplaced हो गया, अब देखिए, fill in the blanks with the appropriate adverbs in the given box, तो ये कुछ, आपको clues दिये गए हैं box में, अब इसमें से ही आपको अपने sentences को fill करके complete करना था, they danced very gracefully, वो सब बहुत अच्छे जनाशते, तो यहां क्या गया gracefully, I have written two breads, मैं दो breads खा चुका हूँ, या खा चुकी हूँ, but still I am hungry, लेकिन अभी भी मुझे भूक लग रही, अभी भी, तो outside the shop, shop के बाहर मिलेंगे, वो हमें जहां हम जा रहे, come and sit, जगा पूछा, come and sit, here, सरोज is very happy, because she won the race, कैसा है, वो बहुत happy है, क्योंकि उसने race जीत ली, then question number D, D में देखिए बिटा करना क्या है, jumble sentences थे, जिनको आपको meaningful sentences में change करना था, तो speaks always the, he, truth ही अलग लग, आपको jumble मतलब mix करके दिये गए हैं, आपको, उसको rearrange करना था, तो he always speaks the truth, देखिए, he, इसमें क्या आपको हमेशा याद रखना है, subject, plus helping verb, plus main verb, plus object, आप ये basic याद रखिए, उसके बाद उस verb के पास उसका adverb लगेगा, वो आप याद रखिए, कि verb से जादा तर पहले जो होता है, adverb होता है, लेकिन वो place का बता रहा है, तो वो बाद में भी आ सकता है, जब आप इसको arrange करेंगे, तो आप automatically समझ जाएंगे, कि यहाँ क्या होना चाहिए, जैसे देखिए, यहाँ पर he, subject है, he always speaks the truth, we rarely, अब देखिए, always, rarely, ये adverbs हैं, fast, then outside, ये सब adverbs का use करके sentence बनाएं आते हैं, बहुत ना के बराबर जो चीज़, कभी theater जो है, बहुत कम जाते हैं, my friend drives fast, मेरा जो friend बहुत तेज चलाता है, गाड़ी कैसी चलाता है, तेज चलाता है, how fast चलाता है, then, अब यहाँ पर देखिए, please take off, अपने जूते उतारिए, please take off your shoes, outside, अपने जूते बाहर उत तो इस तरह से यह adverbs का use करके sentences बनाए गए हैं, जिसमें basic sentence structure को अगर आप याद रखेंगे, कि आप subject sentence structure में जैसे अभी पताया है, subject plus helping verb plus main verb plus object, main verb क्या है, जो काम हो रहा है, ठीक है, और helping verb क्या होता है, is, mr, इस तरह से जो हमें, यह helping verb होते है, auxiliary verbs भी बोलते हैं, वो आएंग subject जिसमें noun और pronoun होता है, mainly लेकिन जरूरी नहीं है, तो आपको देखना है कि किसके बारे में बात हो रही है, तो वो subject है, object जो आपका, बाकी काम हो रहा है, वो object में आ जाता है, तो आप main sentence structure को ध्यान में रखेंगे और फिर उसको arrange करिए, बहुत easily आप कर पाएंगे, then covid appropriate behavior, keep maintaining physical distance of 6 feet or 2 yards, use a mask, wash your hands regularly with soap and water, पीटा बहुत जरूरी है, यह सब guidelines follow करना, अब covid-19 का variant भी आ गया और हमें उसे हराना है, और यह हम सब की जिम्मेदारी है, I hope you all will help each other to be aware, हमेशा aware रही है, and take care of yourself, keep learning and enjoying, stay blessed and healthy, and have a nice day, be in touch, touch में रहिए, channel को subscribe करके, bell icon को press कर दीजे, ताकि जैसे ही video upload हो, आपके पास notification आ जाए, और आप समय पर अपना काम कर सके, thank you, bye